नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में सुखाड़ की आशंका निपटने की तैयारी में जुटी सरकार। Jharkhand में मानसून सक्रिय है, लेकिन क्या Jharkhand में हो रही बारिश पर्याप्त है? मानसून के बाद से राज्य के जिलों में हो रही आंशिक बारिश ने यह सवाल न केवल Jharkhand के आम लोगों के मन में घर बनाया है, बल्कि अधिकारियों को भी सोचने पर विवश कर दिया। बता दें, केंद्रीय बागवानी आयुक्त डॉक्टर प्रभात कुमार Jharkhand में खरीफ के बुआई की प्रगति की समीक्षा के साथ साथ सूखे से निपटने की तैयारी की समीक्षा की और कहा कि पर्यावरण में होने वाला बदलाव चिंता का कारण है। उन्होंने जानकारी देते हुए कहा है कि पर्यावरण में हो रहे इस बदलाव का सीधा असर Jharkhand की कृषि पर पड़ रहा है। ऐसे में अगर मौसम प्रतिकूल रहता है तो कृषि प्रभावित होगी, जिससे किसान और पूरा देश प्रभावित होगा। साथ ही उनका कहना है कि आने वाले 20 से 25 जुलाई तक की स्थिति स्पष्ट हो पाएगी कि आखिर मानसून की स्थिति क्या है। साथ ही उन्होंने जानकारी देते हुए बताया है कि श्री अन्न योजना पर केंद्र और राज्य दोनों सरकार काम कर रही है। ऐसे में यह योजना सुखाड़ की स्थिति में विकल्प के रूप में लागू की जाएगी। Jharkhand में ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगारी दर बढ़ी। Jharkhand समेत पूरे देश में बेरोजगारी दर बढ़ गई है। सेंटर फॉर मॉनिटरिंग इकोनॉमी यानी कि सीएमआईई ने जुलाई मंथ का डाटा जारी किया है, जिसके मुताबिक जून में बेरोजगारी दर बढ़कर 8.45% हो गई। सबसे अधिक बेरोजगारी की दर ग्रामीण इलाकों में देखने को मिली है। रिसर्च करने वाली संस्था का मानना है कि ग्रामीण इलाकों में जून के माह में हमेशा ही बढ़ोतरी देखने को मिलती है। इसका बड़ा कारण है गांव में जून के माह कृषि से जुड़े कार्य कम होते हैं, इसलिए रोजगार के मौके घट जाते हैं। सेंटर फॉर मॉनिटरिंग के आंकड़ों के मुताबिक जून में बेरोजगारी दर 8.45% पहुंच चुकी है, जबकि मई के माह में बेरोजगारी दर 7.68% थी। इस संस्था की माने तो ये तीसरा महीना जब बेरोजगारी दर 8% से अधिक रही है। हालांकि जून के माह में बेरोजगारी दर बढ़ने का एक और बड़ा कारण है कि इस महीने में लेबर की डिमांड घट जाती है। बिना फार्मासिस्ट मेडिकल शॉप खोलना सही नहीं, पीसीआई की अपील। पीसीआई ने Jharkhand सरकार से अपील किया है कि ग्रामीण इलाकों में बगैर पंजीकृत फार्मासिस्टों के दवाई दुकान संचालित करने संबंधी अपना फैसला वापस ले ले। प्रदेश के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता को लिखे पत्र में पीसीआई अध्यक्ष डॉक्टर मोटू कुमार पटेल ने कहा है कि पूर्वी सिंहभूम जिला प्रशासन की अधिसूचना फार्मेसी अधिनियम 1948 और फार्मेसी प्रैक्टिकल रेगुलेशन 2015 का उल्लंघन है। उन्होंने कहा, मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि पूर्वी सिंहभूम जिला के जिला प्रशासन की 13 जून 2023 की हालिया अधिसूचना को वापस ले और जनहित में Jharkhand में फार्मेसी प्रैक्टिस रेगुलेशन 2015 लागू करे।
राजधानी के जानलेवा गड्ढे भरने का काम शुरू। Ranchi में जगह जगह सड़क खोद दी गई है। इससे लोगों को तो परेशानी हो ही रही है, साथ ही यातायात का संचालन करने वाले ट्रैफिक पुलिस को भी भारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। मामले की गंभीरता को देखते हुए रांची ट्रैफिक एसपी ने सभी विभागों को पत्र लिखा था, जिसके बाद अब गड्ढों को भरने का काम शुरू कर दिया गया है। बता दें, राजधानी के मुख्य सड़कों पर बने गड्ढों की तस्वीरों के साथ रिपोर्ट बनाकर उच्च अधिकारियों को भेजने की रणनीति आखिरकार काम आ गई है। गुरुवार से राजधानी के जानलेवा गड्ढों की भरपाई का काम शुरू कर दिया गया है। ट्रैफिक एसपी ने इस संबंध में एक रिपोर्ट तैयार कर रांची डीसी को भेजकर सड़क की मरम्मत का आग्रह किया था। नीति आयोग की टीम का Jharkhand दौरा 12 जुलाई को प्रोजेक्ट भवन में बैठक। नीति आयोग की टीम 11 जुलाई को Jharkhand दौरे पर आने वाली है। माना जा रहा है कि ये टीम प्रोजेक्ट भवन में बैठक करेगी, जिसमें राज्य में केंद्र प्रायोजित योजनाओं की समीक्षा की जाएगी। नीति आयोग की टीम 11 जुलाई को Jharkhand के दौरे पर आएगी और राज्य में चल रही केंद्रीय योजनाओं की समीक्षा करेगी। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार नीति आयोग की टीम 12 जुलाई को प्रोजेक्ट भवन में बैठक करेगी, जिसमें केंद्र प्रायोजित योजनाओं की स्थिति की समीक्षा की जाएगी। बता दें, 12 जुलाई को Jharkhand मंत्रालय में दिन के साढ़े बारह बजे से केंद्रीय योजनाओं की समीक्षा नीति आयोग की टीम के द्वारा की जाएगी। नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर विनोद कुमार पॉल के नेतृत्व में छह सदस्यीय टीम 12 जुलाई को साढ़े बारह बजे प्रोजेक्ट भवन सभागार में राज्य के आला अधिकारियों के साथ बैठक करेगी। मध्य प्रदेश की घटना के विरोध में Ranchi में कांग्रेस का प्रदर्शन। मध्य प्रदेश में पिछले दिनों कथित रूप से भारतीय जनता पार्टी के एक कार्यकर्ता द्वारा एक जनजातीय युवक पर पेशाब वाली घटना के विरोध में Jharkhand कांग्रेस ने Ranchi में प्रदर्शन किया है। पार्टी नेताओं के द्वारा अल्बर्ट एका चौक पर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का पुतला फूका गया। बता दें, Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी द्वारा किए गए प्रदर्शन और पुतला दहन कार्यक्रम में कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर सहित बड़ी संख्या में कांग्रेस नेता एवं कार्यकर्ता शामिल हुए। नेताओं के साथ साथ Jharkhand के आम लोगों में भी भाजपा कार्यकर्ता द्वारा किए घिनौनी घटना को लेकर काफ़ी आक्रोश दिखा। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के पुतला दहन के बाद प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि 4 जुलाई को जो अमानवीय घटना भाजपा शासित मध्य प्रदेश के घटी है, वह शर्मसार करने वाला है। क्लासरूम में सोया था बच्चा, गेट बंद कर चले गए टीचर। Jharkhand के जमशेदपुर में एक सरकारी स्कूल में तीसरी क्लास में पढ़ने वाला बच्चा क्लासरूम में बंद हो गया। स्कूल में छुट्टी हो गई थी और टीचर क्लासरूम का दरवाज़ा बंद कर चले गए थे। दरअसल बच्चा क्लासरूम में ही सो गया था। बाद में जब उसकी नींद खुली तो उसने रोना चिल्लाना शुरू कर दिया। कुछ स्थानीय लोगों ने जब बच्चे को क्लासरूम में रोते हुए देखा तो पुलिस को सूचना दी। इतनी देर तक परिजन भी परेशान रहे। यह पूरा मामला जमशेदपुर के जोन नंबर छः स्थित तामड़िया बस्ती अंतर्गत मध्य विद्यालय का है। यहाँ तीसरी कक्षा में पढ़ने वाला कृष्णा लोहरा पिछली बेंच पर बैठा था और वहीं सो गया। छुट्टी होने के बाद सभी बच्चे चले गए, लेकिन कृष्णा सोता रह गया। स्कूल के कर्मचारी ने भी ध्यान नहीं दिया और क्लासरूम का दरवाज़ा बंद कर चले गए।
साहेबगंज में दर्जनों गांव नदी के कटाव की जद में। Jharkhand के साहेबगंज जिलों में दर्जनों गांव कटाव की जद में है। कुछ गांव गंगा नदी के किनारे है तो कुछ स्थानीय गुमानी नदी के किनारे। बता दें, गुमानी नदी के किनारे बसे तकरीबन 30 गांव कटाव की जद में है। ग्रामीणों की शिकायत है कि समय रहते अगर पहल नहीं हुई तो संबंधित परिवार की परेशानी बढ़ सकती है। बीते सोमवार की रात को बहरवा प्रखंड क्षेत्र के माधवापाड़ा पंचायत के अब्दुल्लापुर गांव के फकीरपाड़ा में आठ से नौ मकान कटाव की चपेट में आ गया था। बता दें कि साहेबगंज जिले में यह समस्या नई नहीं है। बरसात आते ही कटाव की समस्या शुरू हो जाती है। मकान, दुकान, स्कूल, पंचायत भवन और सड़कें नदी में समा जाती है। लोगों को नए सिरे से मकान बनाना पड़ता है। Jharkhand के चार लाख किसान नहीं हो सके स्मार्ट। Jharkhand समेत पूरे देश में केंद्र सरकार ने किसानों की सुविधा को ध्यान में रखकर स्मार्ट केसीसी खातों को बदलकर रुपे कार्ड बनवाना अनिवार्य कर दिया, लेकिन राज्य के किसान अब भी स्मार्ट नहीं हो सके। इसका खुलासा राज्य स्तरीय बैंकर समिति की हालिया रिपोर्ट से हुआ है। आंकड़ों की माने तो राज्य में केसीसी खाता धारकों की संख्या तेरह लाख छियालीस हज़ार एक सौ पैंतालीस है। इनमें से नौ लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ चौबीस खाता धारक रुपे कार्ड बनवा चुके। हालांकि इनमें से छः लाख बाईस हज़ार खातों में ही रुपे कार्ड सक्रिय है। रिपोर्ट में कहा गया है कि केंद्र सरकार चाहती है कि राज्य के किसान स्मार्ट कार्ड का इस्तेमाल एटीएम और पॉइंट ऑफ सेल पर भी कर सके। जिन केसीसी धारक किसानों के पास रुपे कार्ड नहीं है, उन्हें खाते में आई राशि निकालने में बड़ी परेशानी हो रही है। रांची रिम्स में जल्द शुरू होगा येलो फीवर वैक्सीनेशन। लोगों को येलो फीवर का टीका जल्द ही रिम्स में लगने लगेगा। बुधवार को केंद्र सरकार की ओर से regional health and family welfare अधिकारी डॉक्टर कैलाश कुमार रिम्स पहुंचे। उन्होंने टीम के साथ सेंटर खोलने को लेकर निरीक्षण किया। अब सर्टिफिकेशन मिलते ही रिम्स में येलो फीवर वैक्सीनेशन की शुरुआत हो जाएगी। बता दें कि एक खास प्रजाति के मच्छर से येलो फीवर यानी पित्त ज्वर फैलता है। विदेश जाने से पहले इसके वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ती है। बाबा धाम के कंवरियों के लिए ग्यारह जगहों पर इंद्र वर्षा की सुविधा। पूरे कंवरिया पथ पर dumka से लेकर खिजुरिया तक कुल ग्यारह जगहों पर पीएचडी से इंद्र वर्षा लगाया गया। धूप में कंवरियों पर पानी के फुहारे का छिड़काव होगा, इससे कंवरियों को काफ़ी राहत मिलेगी। वहीं पंद्रह जगहों पर शौचालय, स्नानागार और साठ से अधिक चापाकल की सुविधा है। कांवरिया पथ के सरासनी के समीप प्रसाद योजना से विशाल आध्यात्मिक भवन का निर्माण कराया गया। इस आध्यात्मिक भवन में एक साथ दस हजार कंवरियों के विश्राम की व्यवस्था है। वहीं दो बड़े बड़े हॉल में कंवरिया विश्राम कर सकते हैं। यहाँ पंखा सहित फर्श की अच्छी सुविधा है। इस आध्यात्मिक भवन के कैंपस में सौ यूनिट शौचालय है, साथ ही स्नानागार की सुविधा भी है। कंवरियों के कांवर रखने के लिए अलग से स्टैंड बनाए गए हैं।
गुमला में डायन बिसाही की घटनाएं सबसे अधिक। हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा व जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ ने राज्य में डायन बिसाही के नाम पर हो रही हत्याओं पर राज्य सरकार से जवाब मांगा है। अदालत ने सरकार से पूछा है कि इस मामले में पूर्व में हाई कोर्ट ने जितने निर्देश दिए हैं उसका पालन किया गया है या नहीं। अदालत के किन किन निर्देशों का पालन किया गया है। अदालत ने सरकार को विस्तृत रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया है। मामले में अगली सुनवाई के लिए 26 जुलाई की तिथि निर्धारित की गई। सुनवाई के दौरान मामले में Jharkhand राज्य विधिक सेवा प्राधिकार झालसा के सदस्य सचिव की ओर से शपथ पत्र दाखिल किया गया। अदालत को बताया गया कि गुमला जिले में सर्वाधिक डायन बिसाही को लेकर मारपीट एवं हत्याएं की घटना होती है। झालसा की ओर से गुमला में जागरूकता अभियान चलाकर लोगों को डायन बिसाही की रोकथाम को लेकर प्रोत्साहित किया जा रहा है। धन्यवाद।